बिहार की लचर सिक्षा विवस्था पर कई तरह के सवाल उठाए जाते हैं बिहार सरकार खासकर मुख्यमंत्री नितीश कुमार को बिहार की लचर सिक्षा ववस्था पर कई तरह के हमले किये जाते हैं आई दिन कई तरह के जो विज्जोज हैं ऐसे कई मामले हैं जो बिहार के सिक्षा ववस्था की पोल खोलती हुई नजर आती है और अगर बिहार में किसी सरकारी स्कूल भवन की कलपना की जाए तो लोग यही सोचते हैं कि वो भवन टूटी-फूटी स्थिती में होगी उस जो भवन का हाल है वो बिलकुल जड़जर होगा लेकिन बिलकुल इसके एक विपरित तस्वीर बिहार के रहतास जिले से सामने आई है जो की बिहार की सिक्ष्वा विवस्था की एक बिलकुल अलग और नई कहानी बताती हुई नजर आ रही है इस स्कूल की तस्वीर अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा ये कोई फोरन यूनिवर्सिटी है बलकि ऐसा नहीं है ये बिहार का ही एक सरकारी स्कूल है दिरसल सरकारी स्कूल की बात आती है तो आमतोर पर सबके जहन में खंडर नुमा तूटे फूटे जरजर भवन की शवी सामने आती है रोतास जिला के नकसल प्रवावित छेत्र में एक ऐसा स्कूल है जो खूबसूरती और सुवधाओं में स्कूलों के साथ ही कॉलिज कैंपस को भी बात देता है स्कूल के कैंपस में प्रवेश करते ही आपको ऐसा लगेगा जैसे किसे विश्व विद्याले या फिर किसी बड़े प्राविट स्कूल के परिसर में प्रवेश कर रही हो संस्कृत का सिक्षक ना होने के बावजूद यहां के बच्चे गीता, उपनिश्यद और वेदो का अंध्यन करते हैं यह स्कूल रहतास के तिलोथू में स्थित है आपको बताए कि रहतास के सुदुरवर्ती तुलोथू प्रकंट में स्थित उच्चतर माध्यमेक विद्याले का सुंदर कैंपस लोगों को अपनी ओर आकर्शित करता है कतारबद सुंदर सुंदर पेर और क्यारियों में लगे फूल के पौधे स्कूल की सुंदरता में चारचांद लगाते हैं सन 1932 में स्थापित या विद्याले 90 साल का हो चुका है लेकिन आज में इसके किलानुमा भवन इसकी खासियत है जानकार बताते हैं कि कब इस भवन में अंग्रेजों की कचहरी लगती थी कैमूर पहाडी के तलहटी में नकसल प्रभावत अलाके का ये विद्याले अपने आप में अनूठा है बाराल सिक्षक के बात करें तो इस उच्चितर मादमिक विद्याले में धाई हजार से अधिक बच्चे हैं खास बात ये है कि यहां वेद उपनिश्यद और तथा गीता की भी पढ़ाई होती है स्कूल में सरकार द्वारा जब संस्कृत सिक्षक की बहाली नहीं की गई तो स्कूल प्रबंद ने नीजी स्तर पर विद्याले में संस्कृत के लिए टीचर रखा ये सिक्षक बच्चों को वैदे घ्यान देते हैं स्कूल में कई सिक्षक ऐसे हैं जो सेवा निवरत हो चुके हैं इसके बावजूद वे प्रतीक दिन बच्चों की कक्षा लेते हैं ये सिक्षकों का समर्पन भाव है कि स्विध्याले के बच्चे जिला में लगातारा अवल रहते हैं स्कूल के प्रिंसिपल मैकुराम कहते हैं कि ऐसा सबके सहयोग से ही संभव है आने वाले कुछ मैनों में इस विध्याले का अपना स्वेमिंग पूल होगा जहां बच्चे तैराकी सीखेंगे जिला मुख्याले से दूर नकसल प्रभावेत अलाके में होने के बावजूद ये स्कूल पूरी तरीके से विवस्थत है बिहार के रोताज जिले से ऐसे चोकाने वाली तस्वीर सामने आई है जिसने बिहार के सिक्षा विवस्था की एक बिलकुल नई तस्वीर दिखाई है स्कूल की तस्वीरे ऐसी है मानो किसी private branded स्कूल की हो या फर किसी अच्छे college campus की हो लेकिन नहीं ये एक सरकारी स्कूल का भवन है जहां पर इतनी सफाई maintain की जाती है इतना discipline maintain किया जाता है इतना ही नहीं वैदिक ज्यान भी बच्चों को दिया जाता है जब सरकार के तरफ से Sanskrit teacher की बहाली नहीं की गई तब स्कूल प्रबंदन ने नीजी सिक्षक को बहाल किया ताकि यहां के बच्चों को किसी भी प्रकार की कोई कमी ना हो और आने वाले दिनों में स्कूल में swimming pool भी पनाया जाएगा ताकि बच्चे हर तरह की सुविधाओं से less ह फ्लागे लेस अपडेट में ताहिया रगे अपडेट्स के लमार साथ बनी रही न्यूस फोर नेशन में नमस्कार